SIDDHI HINDI YouTube चैनल में कक्षा नाइन्थ सामाजिक विज्ञान पाठ चौदहवा भारत स्थान भूस्तर रचना और भूपृष्ठ भाग दो के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे थे। इसके अंतर्गत हमने अगले वीडियो के अंदर मिट्टी के निर्माण की प्रक्रिया और मिट्टी के कितने प्रकार हैं, भारत के अंदर पाई जाने वाली मिट्टियों के प्रकारों के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। इस के अंतर्गत हमें ये तुम्हारी अगली वीडियो की स्लाइड है। अगर किसी को अगले वीडियो ना मिला हो या फिर उसको पढ़ा ना हो तो इस स्लाइड को देखकर रिवीजन कर सकते हो। अब आगे देखते हैं मिट्टी के प्रकारों के बारे में जानकारी, जिसमें पहली है काप की मिट्टी, दूसरी है काली मिट्टी और तीसरी है लाल मिट्टी। एक बार फिर से बता दूं, ध्यान से सुनना कि भाई इन मिट्टियों को भूलना नहीं है। दसवीं कक्षा के अंदर मिट्टियों के प्रकारों के बारे में जानकारी आती है, तो इस पोर्शन को थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा और इसे याद भी रखना, क्योंकि ये तुम्हारी दसवीं कक्षा के अंदर काम आ सकता है। पहली है काप की मिट्टी या तो फिर जलोढ़ मिट्टी। काप की मिट्टी के दो प्रकार हैं, क्योंकि काप की मिट्टी किसमें से बनती है कि नदियों के द्वारा जो काप लाया जाता है बहा कर, जैसे कि उत्तर का मैदानी प्रदेश वो काप की मिट्टियों का प्रदेश कहलाता है। तो काप की मिट्टी के दो प्रकार हैं। कितने प्रकार हैं? दो। पहला है खादर, दूसरा है बांगर। उसके पश्चात कि भाई खादर किसे कहते हैं और बांगर किसे कहते हैं, तो इनके बारे में आगे तुम लोगों ने जानकारी प्राप्त की थी, लेकिन फिर भी एक बार बता दूं कि पुराने काप की मिट्टी को बांगर कहते हैं तथा नए काप की मिट्टी को खादर कहते हैं। जो नदी अपने साथ पुराना काप लाती है उसे खादर कहते हैं और जो नया काप लाती है उसके बांगर कहते हैं। तो उसके पश्चात कि भाई नए काप को खादर और पुराने काप को बांगर, इसको याद रखना। बाढ़ के मैदानों में निर्मित मुख्य मिट्टी मुख्यतः नदियों के पास के क्षेत्रों में पाई जाती है। यह अनुपात में रेतीली होती है। अनुपात में यहाँ पर रेती का प्रमाण ज़्यादा होता है, क्योंकि नदी अपने साथ आसपास के विस्तारों के काप के अलावा रेती को भी बहाकर लाती है। पुरानी काप मिट्टी उन क्षेत्रों में पाई जाती है जहाँ नदियों के बाढ़ का जल ऊंचाई के कारण नहीं पहुंच पाता है। पुरानी मिट्टी कहाँ पर मिल जाती है कि ऐसे विस्तार की जहाँ से आगे का विस्तार जो है ऊंचाई वाला है, ताकि और उसमें क्या होता है ऊंचाई पर पहुंचता नहीं है पानी, इसलिए वो मिट्टी कहाँ पर हो नीचे के विस्तार में ही फैली रहती है। इसलिए पुराने काप की मिट्टी उन क्षेत्रों में पाई जाती है जो नीचे की ओर है, ऊंचाई वाले विस्तारों में नहीं है। इस प्रकार की मिट्टी को बांगर कहते हैं। यह चिकनी और गहरे रंग की होती है। काप मिट्टी देश के बहुत बड़े क्षेत्र में पाई जाती है और इस मिट्टी की उर्वरा शक्ति अलग-अलग स्थानों पर भिन्न-भिन्न होती है और इस मिट्टी की उर्वरा शक्ति अलग-अलग स्थानों पर भिन्न-भिन्न होती है, परंतु सामान्यतः यह मिट्टी मिट्टी की उर्वरा शक्ति अलग अलग स्थानों पर भिन्न भिन्न होती है, परंतु सामान्यतः मिट्टी अत्यंत उपजाऊ होती है। कौन कौन से प्रदेशों में पाई जाती है? पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल आदि राज्यों में इसी प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। काप की मिट्टी के अंदर मुद्दे बता दो, पहले लिख लेना बांगर और खादर, उसके पश्चात लिखना इसका रंग कैसा है, कि यह मिट्टी कैसी दिखती है। तो यह मिट्टी चिकनी और गहरे रंग की होती है। उसके पश्चात बनाना स्थान कौन कौन से स्थानों पर पाई जाती है। पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल आदि राज्यों में इस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। उसके पश्चात है दूसरा काली मिट्टी। काली मिट्टी के अंदर पहले परिभाषा, लावा द्वारा निर्मित मिट्टी को काली मिट्टी कहते हैं, या फिर इस मिट्टी का रंग काला होने के कारण इसे काली मिट्टी कहते हैं। उसके पश्चात दूसरा इसका रंग रूप कैसा, यह मिट्टी चिकनी, कसदार और नमी बनाए रखने वाली होती है। यह मिट्टी कैसी होती है? चिकनी, कसदार और नमी बनाए रखने वाली होती है, इसीलिए इसको रेगुर जमीन भी कहते हैं। दूसरा नाम क्या है? रेगुर जमीन कहते हैं। रेगुर या कपास की मिट्टी भी कहते हैं। प्रश्न पूछे एग्जाम के अंदर, काली मिट्टी को किसकी मिट्टी कहा जाता है? तो कपास की मिट्टी भी कहते हैं। या फिर कपास की मिट्टी कौन सी मिट्टी को कहते हैं? तो काली मिट्टी को कपास की मिट्टी कहते हैं। उसके पश्चात है स्थान, कि काली मिट्टी कौन कौन से स्थानों पर पाई जाती है। तो काली मिट्टी महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तो ये स्थानों पर काली मिट्टी पाई जाती है। महाराष्ट्र, पश्चिम पश्चिम मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और तमिलनाडु में पाई जाती है काली मिट्टी। उसके पश्चात लाल मिट्टी, तो लाल मिट्टी के अंतर्गत कि भाई किसे कहते हैं लाल मिट्टी? तो लाल मिट्टी तो यह मिट्टी आग्नेय और रूपांतरित चट्टानों में से बनती है। यह मिट्टी आग्नेय और रूपांतरित चट्टानों में से बनती है। उसके पश्चात इसमें लोह तत्व और अन्य जैविक तत्वों के कारण लाल रंग की दिखाई देती है। किसके कारण? कि इसमें लोह तत्व अत्यधिक होने के कारण यह लाल रंग की दिखाई देती है। उसके पश्चात यह जमीन अनुपात में छिद्रालु और उपजाऊ होती है। तो इसकी विशेषता क्या है? यह जमीन अनुपात में छिद्रालु और उपजाऊ होती है। इसके पश्चात स्थान, तो गोवा, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और झारखंड के कई भागों में लाल मिट्टी दिखाई देती है। तो ये हो गई तीन मिट्टी, काप की मिट्टी, काली मिट्टी और लाल मिट्टी। एक बार फिर से काप की मिट्टी, तो काप की मिट्टी के अंतर पहला बनेगा प्रकार, दो प्रकार है, खादर और बांगर। उसके पश्चात उसमें लिखोगे कि जो पुराने काप की मिट्टी को बांगर कहते हैं, नए काप की मिट्टी को खादर कहते हैं।
उसके पश्चात यह मिट्टी या फिर इसकी विशेषता तो यह मिट्टी चिकनी, गहरे रंग की तथा अधिक उपजाऊ होती है। उसके पश्चात उसके स्थान पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और आदि राज्यों में इस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। उसके पश्चात काली मिट्टी काली मिट्टी की परिभाषा, यह मिट्टी काले रंग की होने के कारण इसे काली मिट्टी कहते हैं, या तो फिर दूसरी लावा द्वारा निर्मित मिट्टी को काली मिट्टी कहते हैं। तो ये दो परिभाषा है, काली मिट्टी लावा द्वारा निर्मित मिट्टी को काली मिट्टी कहते हैं। उसके पश्चात इसकी विशेषता के अंदर यह मिट्टी चिकनी, कसदार और नमी बनाए रखने वाली होती है, क्योंकि काली मिट्टी के अंदर नमी अधिक समय तक रहती है। गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान के विस्तारों के अंदर पाई जाती है। स्थान के अंदर लिखोगे महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना और तमिलनाडु में काली मिट्टी पाई जाती है। उसके पश्चात लाल मिट्टी, तो लाल मिट्टी के अंदर क्या लिखोगे कि यह मिट्टी आग्नेय और रूपांतरित चट्टानों से बनी है। यह मिट्टी आग्नेय और रूपांतरित चट्टानों को बिखेरने से या फिर टूटने की वजह से इस मिट्टी का निर्माण हुआ है। और परिभाषा कि इस मिट्टी में लोह तत्व और अन्य जैविक तत्वों के कारण ये लाल रंग की दिखाई देती है, या फिर लोह तत्वों के कारण लाल रंग की दिखाई देती है। इसकी विशेषता के अंदर यह जमीन अनुपात में छिद्रालु और उपजाऊ होती है। लाल मिट्टी छिद्रालु और अनुपात में उपजाऊ होती है। उसके पश्चात स्थान गोवा, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और झारखंड के कई भागों के अंदर लाल मिट्टी दिखाई देती है। तो ये हो गई काप की मिट्टी, काली मिट्टी और लाल मिट्टी के बारे में जानकारी। वीडियो को सुनने के लिए थैंक यू.